दोस्तों ICIC Prudential Mutual Fund House अपना एक नहे NFO लेकर आ रहा है ICIC Prudential Strategic Metal and Energy Fund of Fund के नाम से तो ये एक Fund of Fund है, Fund of Funds दोस्तों वो Funds होते हैं जो directly किसी share को purchase नहीं करते हैं ये किसी particular fund में या ETF में पैसा लगाते हैं तो इस वीडियो में हम detail में देखेंगे कि ये Fund of Fund किस fund में पैसा लगाने वाला है उसकी strategy क्या रहेगी क्या उसने returns अभी तक generate किया और end में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि क्या आपको इसमें invest करना चाहिए या नहीं तो आईए देख लेते हैं ये वीडियो तो दोस्तों ये एक Fund of Fund है और ये अपना जो major पैसा है वो first trust strategic metal and energy equity fund में लगाएगा ये Fund कहां पे अपना पैसा लगाएगा इसके बारे में हम अभी detail में वीडियो में बात भी करने वाले हैं NFO date की बात करें तो 17 जनवरी 2022 से इसका NFO open हो रहा है और 31 जनवरी तक ये open रहने वाला है तो अगर आपको इसके NFO में invest करना है इस period के बीच में आपको यहां पर invest करना होगा अब दोस्तों बात करें कि ये पैसा कहां पर लगाएगा तो दो चीजे आपको यहां पर समझनी है एक तो ये global equity में पैसा लगाएगा और कहां पर पैसा लगाएगा ये पैसा लगाएगा oil and gold की mining companies में अपना पैसा ये लगाएगा अब दोस्तों बात आती है कि हमें as a investor oil and gold में invest करने का एक क्या reason हो सकता है तो जो एक major reason हो सकता है जिसकी वज़े से आप इसमें invest करने के बारे में सोच सकते हैं वो है कि ये जो fund है ये basically एक hedge की तरह काम करने वाला है क्योंकि इंडिया में जो majorly import है वो oil and gold का major import इंडिया करती है और ये दोनों ही commodities है ये दोनों ही dollar में denominate होती है अगर आने वाले time में dollar का price भढ़ता है तो यहाँ पर इन companies को फायदा मिल सकता है अब दोस्तों अगर हम बात करेंगी ये जो fund है ये work कैसे करेगा तो Indian investors जो पैसा लगाएंगे हम लोग पैसा लगाएंगे ICIC Prudential Strategic Metal and Energy Fund of Fund में और ये जो fund है ये आगे पैसा देदेगा First Trust Strategic Metal and Energy International Fund को तो basically हमारा जो पैसा है वो indirectly First Trust Strategic Metal and Energy International Fund में जाकर लग जाएगा तो अब हम इस fund की investment strategy देख लेते हैं देख लेते हैं इसने कहां पर अपना पैसा लगाया हुए किन companies में और किन sectors में तो सबसे पहले अगर हम इनकी investment का process समझते हैं तो यहाँ पर इनका जो process है वो बहुती जादा simple रहता है कि ये दो ही type के stocks में पैसा लगाते हैं gold mining stocks में पैसा लगाते हैं वहाँ पर उनकी modified market capitalization के हिसाब से ये portfolio बनाते हैं और उसके बाद oil and gas के जो stocks होते हैं उसमें ये अपना build करते हैं portfolio 50-50% allocation ये दोनो type के stocks को दे देते हैं gold का portfolio 50% का बनाते हैं और साथ में oil and gas का portfolio भी 50% का बनाते हैं और उसके बाद इनके correlation को check करके time to time monthly basis में portfolio को rebalance किया जाता है अब दोस्तों अगर हम बात करें कि majorly इसने पैसा कहां लगाया हुए इस fund ने तो इस fund के portfolio में अभी total 124 companies हैं अगर हम market cap की बात करते हैं तो 10.68 billion की market cap है 43 companies जो हैं वो gold stock की है और 29% allocation इसने total अगर हम देखेंगे 29% allocation इसने gold stocks को दिया हुए वही 81 companies जो हैं वो oil stocks की है और 69.6% जो allocation है अगर हम percentage wise बात करते हैं तो oil stocks को दिया हुए यानि कि major allocation जो अभी दिख रहा है वो oil and gas के stocks को है 69% और 29% allocation गोल्ड के stocks को है companies पे अगर आप बात करते हैं तो यह कुछ companies हैं जिसमें इन्होंने invest किया हुए top की companies अगर आप देखते हैं country wise अगर आप देखेंगे तो 61% जो पैसा है जो companies में लगाया जा रहा है वो United States की company है 61% यहाँ पर Canada की 28% companies है 3.38% Australia की भी company है उसके अलावा Great Britain, Mexico की भी थोड़ी बहुत companies यहाँ पर देखने को मिल रही है तो major allocation United States का है लेकिन यह एक global kind of fund है जिसमें United States के अलावा भी काफी सारी countries को cover किया हुआ जैसे South Africa, Russia, Mexico Great Britain, Australia जैसी companies यहाँ पर आपकी cover हो रही है तो यह काफी सारी companies हैं जो oil and gas और gold से related है जिसमें इसने majorly पैसा लगाया हुआ है maximum weightage किसी भी company को जो अभी मिला हुआ है वो 6.5% का weightage maximum किसी एक particular company को इन्होंने दिया हुआ है वहीं दोस्तों अगर returns की हम बात करते हैं since inception returns के अगर आप बात करेंगे तो 17.21% की return इस fund ने since inception generate किया है और अगर आप quarterly returns यहाँ पर देखेंगे तो अगर आप यहाँ पर quarter 4 की returns देखेंगे तो quarter 4 में 5.72% की return है quarter 3 में negative 0.3% की return है quarter 2 में 8.53% की return है तो अगर आप recent की performance देखेंगे तो कुछ खास performance नहीं दिख रही है लेकिन अगर आप since inception performance देखते हैं तो यहाँ पर performance इसकी ठीक दिख रही है 17% की returns इसने generate की है अब दोस्तों अगर हम इसको summarize यहाँ पर करते हैं इस fund को तो यह fund पैसा लगाएगा global companies में सिर्फ US companies में पैसा यह नहीं लगाएगा तो अभी तक दोस्तों क्या होता है कि majorly जो हम लोग बाहर पैसा लगाते हैं या तो tech companies में लगाते हैं या US की companies में लगाते हैं तो यहाँ पर भी वैसे 61% global companies में से US की companies ही हैं लेकिन 30% से जादा पैसा आपका और companies में भी लग रहा है और यहाँ पर metal and energy में अगर आप पैसा लगाना चाते हैं तो ऐसे fund का आप चुनाव कर सकते हैं और इसमें सिर्फ एक reason है जिसके लिए आप invest कर सकते हैं कि इंडिया के angle से अगर आप देखें तो एक अच्छा hedge आपको मिल जाता है अगर आप gold और oil में invest करते हैं वो क्यों होता है वो हमने अभी उपर यहाँ पर बात की थी वहीं दोस्तों अब इस fund की हम कुछ basic details पर बात कर लेते हैं तो अगर आपको इसमें पैसा लगाना है तो कम से कम आपको 1000 रुपे से यहाँ पर शुरुवात करनी होगी SIP की बात करें तो daily, weekly, fortnightly, monthly सब type की SIP आपको यहाँ पर मिल जाएगी SIP सिर्फ 100 रुपे से है हाला कि अगर आप NFO में पैसा लगा रहे हैं तो 1000 रुपीज minimum आपको यहाँ पर लगाने होंगे regular और direct दोनो plans available है options की बात करें तो growth option और income distribution कम capital withdrawal option दोनों आपके पास यहाँ पर available है exit load की बात करें तो अगर आपने अपना डाला हुआ पैसा एक साल के अंदर निकाल लिया तो आपको 1% का exit load देना होगा एक साल के बाद अगर आप कोई भी पैसा निकालते हैं तो आपको कोई exit load नहीं देना होगा taxation की बात करते हैं तो दोस्तों जितने भी ये international funds होते हैं जो international companies में पैसा लगाते हैं वहाँ पर जो taxation होती है वो debt fund के हिसाब से आपकी लगती है यानि कि अगर आपने 3 साल के अंदर पैसा अपना निकाल लिया देज दिया तो आपको short term capital gains लगते हैं तो जो भी आपका capital gain होगा वो आपकी income में add हो जाता है और अगर आप 3 साल के बाद कोई भी पैसा निकालते हैं तो जो भी profit होता है उसको long term capital gains बोला जाता है और 20% tax लगता है इस पे with indexation benefits अब दोस्तों बात आती है कि क्या आपको इसमें invest करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो दोस्तों ये थोड़ा जादा typical fund है और मुझे लगता है कि एक retail investor को इस fund से दूर रहना चाहिए बहुत जादा risk आप ले लेंगे अपने portfolio में अगर आप ऐसे कुसी fund में invest करते हैं returns भी अगर आप देखेंगे 17% के आसपस की return है since inception ठीक returns है लेकिन इतना ही returns तो इंडिया के जो large care funds है वो ही अभी generate कर रहे हैं तो जबरदस्ती एक diversification के चक्कर में ऐसे fund में आप invest ना करें मेरे इसाब से आपको ऐसा fund avoid करना चाहिए मेरी तरफ से दोस्तों बस इतना ही उमीद करता हूँ वीडियो से आपको help मिलती होगी help मिलती है तो वीडियो को like करके जाना ना भूलियेगा धन्यवाद